वेलकम, स्वागत है आप सभी का। और हम बात कर रहे हैं मध्यप्रदेश पटवारी 2023 का जो पेपर है उसके लिए। और ये क्वेश्चन पेपर सेट है हमारा जनरल साइंस या सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान के लिए। और हम यहाँ पे हमारे पास जो क्वेश्चन पेपर एक्चुअली इंग्लिश में है, तो हमने कोशिश की है कि इसका भावार्थ में कहीं गड़बड़ ना हो, तो इसका हमने काफ़ी ध्यान रखा है। तो चलिए बढ़ते हैं, पहला सवाल है हमारा, पढ़ते हैं कि what makes a reptile a reptile, यानी कि एक सरीसृप को सरीसृप क्या बनाता है। वार्म ब्लडेड, गर्म खून का होना, या और कोल्ड ब्लडेड, या नॉन हियरिंग, या एग लेइंग। तो सही विकल्प हो जाएगा डी, एग लेइंग या अंडा सेना, अंडे अंडे को सेना, जिसकी वजह से सरीसृप को सरीसृप कहा जाता है। तो सही विकल्प डी हो जाएगा, अंडा सेना। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन एंड ओजोन आर, यानी कि ऑक्सीजन और ओजोन हैं क्या है ये। विकल्प ए है आइसोबार, एलोट्रोप्स, आइसोटोप्स या आइसोमर्स। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे एलोट्रोप्स, यानी कि ऑक्सीजन और जो ओजोन है ये दोनों क्या है, अपर रूप हैं। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा, एलोट्रोप्स। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि penicillin which is used as an antibiotic is obtained from, मतलब पेनिसिलिन जिसका उपयोग प्रतिजैविक, प्रतिजैविक के तौर पे किया जाता है वो कहाँ से पाया जाता है, कहाँ से मिलता है, एल्गी से, लाइकेन से, फंगी से या बैक्टीरिया से। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे कि फंगी से मिलता है पेनिसिलिन, ठीक है। तो सही विकल्प यहाँ पे सी हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि which one of the following type of laser is is used in laser printer. Laser printer में किस प्रकार का लेज़र प्रयोग किया जाता है, gas laser, excimer laser, dye laser या सेमीकंडक्टर लेज़र। तो लेज़र प्रिंटिंग में सेमीकंडक्टर लेज़र यूज किया जाता है, तो सही विकल्प हो जाएगा डी। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one of the following is not a function of the liver, यानी कि इनमें से क्या लीवर का काम नहीं है। लीवर वही जो हमारे शरीर का है। चार विकल्प है, एंजाइम एक्टिवेशन, एंजाइम को उत्प्रेरित करना, एक्टिव करना, और रिप्रोडक्शन प्रजनन, और डिटॉक्सिफिकेशन मतलब शरीर को विषाक्त रहित, विष रहित करना, और regulation of blood sugar, blood sugar का नियंत्रण करना। तो इनमें से कौन काम नहीं है लीवर का, तो सही विकल्प हो जाएगा बी, रिप्रोडक्शन, यानी कि प्रजनन करना लीवर का कार्य नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि डिटर्जेंट इज डिफाइंड एज, जो डिटर्जेंट है जिसको अपमार्जक कहा जाता है उसको कैसे परिभाषित, परिभाषित किया गया है। ए लिक्विड सरफैक्टेंट या एक तरल पृष्ठ सक्रिय कारक, या ए लिक्विड सॉल्यूबल, या एक तरल घुलनशील, या ए लिक्विड सॉल्वेंट, या एक तरल विलायक, या नंबर डी एक ए लिक्विड सॉल्यूशन या एक तरल घोल। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे विकल्प ए, ए लिक्विड सरफैक्टेंट या एक तरल पृष्ठ सक्रिय कारक डिटर्जेंट को कहा जाता है। और अगला क्वेश्चन है कि which of the following is used in pencils, यानी पेंसिल में, पेंसिल वही जिसे हम लिखते हैं, इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है? फास्फोरस का, सिलिकॉन का, चारकोल का या ग्रेफाइट का? तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर डी, ग्रेफाइट का उपयोग पेंसिल में किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है कि brass gets discoloured in air because of the presence of which of the following gas in air. इनमें से किस गैस की उपस्थिति के कारण ब्रास यानी पीतल अपना रंग परिवर्तित कर देता है? Hydrogen sulphide, carbon dioxide, nitrogen या फिर ऑक्सीजन। तो सही विकल्प है हाइड्रोजन सल्फाइड, यानी कि ए विकल्प। हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति के कारण पीतल जो है वह अपना रंग छोड़ देता है या वो डिस्कलर हो जाता है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following is an airborne disease, इनमें से कौन वायुजनित रोग है? मीजल्स या खसरा, pink eye, typhoid, none of the above, यानी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ए, मीजल्स या खसरा, जो कि वायुजनित रोग है और ये वायरस से फैलता है। बहरहाल अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि the instrument the instrument that measure arterial blood pressure is known as, यानी कि रक्तचाप जिस उपकरण से मापा जाता है उस उपकरण को क्या कहा जाता है? हिप्सोमीटर, स्फिग्मोमैनोमीटर, स्फिग्मोस्कोप या पिक्नोमीटर। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे भी स्फिग्मोमैनोमीटर से रक्तचाप को, को नापा जाता है। और अगला क्वेश्चन है कि which one of the which one among of the following is a strong smelling agent added to LPG cylinder to help the detection of gas leakage. क्या है कि एलपीजी का जो सिलेंडर होता है उसमें किस गैस को जो ए, किस स्मेलिंग एजेंट को या किस एजेंट को जोड़ा जाए उसमें डाला जाता है जो अगर लीक हो तो उसे पहचाना जाए। चार विकल्प हैं, एथेनॉल और क्लोरोफॉर्म, एथेंशियल या मेथेन। तो सही विकल्प हो जाएगा सी विकल्प, एथेनेथोल, एथेंथियोल को इसमें डाला जाता है, सी विकल्प, है ना। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि a yellow dust appear on the fingers whenever you touch the middle of a flower, what is the dust called. जब जब कभी आप फूल को छुए हैं, उसके बिचले हिस्से को छूते हैं, तो आप देखते हैं कि आपके हाथ पे कोई मतलब पीला डस्ट टाइप से या धूल टाइप से लग जाता है। ये डस्ट को क्या, इस डस्ट को क्या कहा जाता है? चार विकल्प हैं, स्पोरोसिस्ट, स्पर्म, पोलेन या स्पोर। स्पोरोसिस्ट या बीजाणुधानी, अंडाणु, पराग या बीजाणु, तो इनमें से क्या कहा जाता है? तो सही विकल्प है इनको पराग कहा जाता है, तो सही विकल्प यहाँ पे सी पोलेन हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है कि which of the following is not a member of the vitamin B complex, यानी कि इनमें से कौन विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का सदस्य नहीं है? एस्कॉर्बिक एसिड, राइबोफ्लोविन, थियामिन या फॉलिक एसिड। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे विकल्प A, ascorbic acid vitamin B complex का हिस्सा नहीं है क्योंकि ये विटामिन सी है। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि which in which form the chemical compound R D X is used. रासायनिक यौगिक आरडीएक्स का यूज किस रूप में किया जाता है? एज ए कंपोजिशन, एक संगठक के रूप में, एज ए रिएक्टर, एक रिएक्टर के रूप में, या एज एन एक्सप्लोसिव, एक विस्फोटक के रूप में, या एज ए न्यूक्लियर वेपन, या एक नाभिकीय हथियार के रूप में। तो आरडीएक्स का उपयोग एक विस्फोटक के रूप में किया जाता है, तो सही विकल्प हो जाएगा सी, एज एन एक्सप्लोसिव। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following country do not have cryogenic engine technique, यानी कि इनमें से किस देश के पास क्रायो, क्रायोजेनिक इंजन टेक्निक नहीं है? कनाडा, जापान, चाइना या रसिया। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ए, कनाडा के पास क्रायोजेनिक इंजन टेक्निक नहीं है। जापान, चाइना, रसिया, अमेरिका और यूके, इनके पास ये क्रायोजेनिक इंजन टेक्निक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन अधातु, which of the following is non metal that remains liquid at room temperature, यानी इनमें से कौन अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहता है? चार विकल्प हैं, क्लोरीन, हीलियम, ब्रोमीन या फास्फोरस। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे सी विकल्प, ब्रोमीन, ठीक है। यह धातु है जो कि कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि biochemical compounds are used as, यानी कि जैव रासायनिक यौगिक जो होते हैं उनका प्रयोग किया जाता है किस रूप में? Skin treatments, food preservative, cooking oil या ऑल ऑफ द एबव। तो ये जो जैव रासायनिक यौगिक होते हैं इनका प्रयोग सभी, यानी कि इन सभी में होता है, तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे नंबर डी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following hormones is steroid, इनमें से कौन सा हार्मोन स्टेरॉयड है? ग्लूकेजन, एस्ट्रोजन, इंसुलिन या ऑक्सीटोसिन। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा बी, एस्ट्रोजन हार्मोन जो है वो एक स्टेरॉयड है। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि The power of a lens is measured in, यानी कि लेंस की क्षमता किससे मापी जाती है, कैसे मापी जाती है? डायप्टर में, इयॉन में, कैंडला में या ल्यूमेन में? तो सही विकल्प हो जाएगा ए, डायप्टर में, कि लेंस की जो क्षमता होती है वो डायप्टर में मापी जाती है। और अगला क्वेश्चन है कि fungi are plants that lack, यानी कि फफूंदी ऐसे पादप हैं जिनमें कमी है, किस चीज़ की? ऑक्सीजन की, कार्बन डाइऑक्साइड की, क्लोरोफिल की या इनमें से किसी की नहीं। तो सही विकल्प हो जाएगा फंगी ऐसे पौधे होते हैं जिनमें क्लोरोफिल की कमी होती है, तो विकल्प सी यहाँ पे सही हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि L P G a hydrocarbon consisting of a mixture of, यानी कि एलपीजी जो कि एक हाइड्रोकार्बन है जिनमें निश्चित मात्रा का मिश्रण होता है, किसका? Propane and butane, methane and butane, ethane and propane और एथेन एंड ब्यूटेन। तो सही विकल्प हो जाएगा कि एलपीजी में प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है जिसमें ब्यूटेन की मात्रा अधिक होती है। सही सही विकल्प यहाँ पे एक हो जाएगा, नंबर वन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि where is the headquarter of DRDO, यानी कि डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation, यानी कि रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ है? न्यू दिल्ली, ओडिशा, कर्नाटका या महाराष्ट्र? तो सही विकल्प हो जाएगा इसका डीआरडीओ का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। और अगला क्वेश्चन है कि carbon dioxide is called green house gas because, carbon dioxide gas को ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है क्यों? चार विकल्प हैं। It concentration remains always higher than other gas, it is used in photosynthesis, is it absorbs infrared radiation. इसको ए, मतलब ग्रीन हाउस गैस इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह इंफ्रारेड यानी अवरक्त किरणों का अवशोषण करता है, इसकी वजह से इनको ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। तो सही विकल्प सी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि where is the Thumba equatorial rocket launching station, यानी कि T E R L S, जो थुम्बा रॉकेट लॉन्चिंग स्टेशन है वो कहाँ स्थित है? तो ये केरला में है। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे बी विकल्प। तो ये था एमपी पटवारी 2023 के लिए जनरल साइंस से संबंधित कुछ प्रश्न, और अगले वीडियो में हम कुछ अन्य तथ्य भी लेकर आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद एंड स्टे विद अस, जय हिंद।